साथियों, आज के वीडियो में कर्मचारियों व शिक्षा जगत से जुड़ी पाँच बड़ी खबरें पूरी व लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें। महँगाई भत्ते में कटौती से सरकारी कर्मचारियों को जेब पर कैसे पड़ेगा भारी? केंद्र के बाद यूपी सरकार ने भी छह भत्तों पर चलाई कैंची। मध्य प्रदेश के इस जिले में आपातकाल जैसी स्थिति, सभी कर्मचारियों के अवकाश निरस्त। मध्य प्रदेश में lockdown के बाद फिर से होगा मंत्रालय से लेकर मैदानी स्तर तक ट्रांसफर। इस प्रकार की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देखना पसंद करते हैं तो इस चैनल को subscribe कीजिए और पास वाली बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। कर्मचारियों के लिए पहली बड़ी खबर, महँगाई भत्ते में कटौती से सरकारी कर्मचारियों के जेब पर ऐसे पड़ेगा असर। 23 अप्रैल को वित्त मंत्रालय ने घोषणा की थी कि DA और डीआर में की गई बढ़ोतरी, जो कि 1 जनवरी से प्रभावी थी, को निलंबित कर दिया है। कोरोना वायरस महामारी से उत्पन्न आर्थिक मंदी के असर को कम करने के प्रयासों के तहत केंद्र सरकार ने अपने कर्मचारियों और पेंशनर को महँगाई भत्ते की अतिरिक्त किस्त के भुगतान पर रोक लगा दी। सरकार का मानना है कि इस कदम से दो वित्त वर्षों में केंद्र व राज्य सरकार को संयुक्त रूप से एक दशमलव दो जीरो लाख करोड़ रुपए की बचत होगी। इस साल मार्च में ही सरकारी कर्मचारियों के लिए महँगाई भत्ता और पेंशनर के लिए महँगाई राहत को चार फीसदी बढ़ाकर इक्कीस फीसदी किया गया था,
दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और subscribe कर दीजिए। आपका लाइक करना और subscribe करना ही हमारी मेहनत का फल है।
जो कि निरस्त कर दिया गया। कैसे होगा कर्मचारियों के जेब पर असर? महँगाई भत्ता पर रोक से मांग और खर्च पर सीधा असर होना है। मान लीजिए कि सालाना महँगाई दर दस फीसदी है तो महँगाई बढ़ने से जो चीज पहले बाजार में सौ रुपए की थी अब वो एक सौ दस रुपए की आएगी। अगर कर्मचारियों की सैलरी महँगाई के मुताबिक नहीं बढ़ती है तो समझ लीजिए कि सैलरी एक हज़ार की थी और उतनी ही इस साल भी रहती है, तो इसका सीधा असर उसके जेब पर पड़ेगा। इसी को रोकने के लिए कर्मचारियों को महँगाई से बचने के लिए महँगाई भत्ता दिया जाता है। DA में सुधार, उसका कैलकुलेशन हर दो साल में सरकार all India consumer price index के आधार पर महँगाई को देखते हुए करती। कर्मचारी DA की कटौती से खर्च कम करेगा तो डिमांड घटेगी, खर्च कम करने से उपभोग कम होगा और मांग पर नकारात्मक असर पड़ेगा। ये पूरी तरह से कर्मचारियों पर निर्भर करता है कि वो इन पैसों का इस्तेमाल खर्च करने में करेगा या अपने बैंक में सेविंग करने में। अगर कर्मचारी सेविंग करते हैं तो यह पैसा बैंकिंग सिस्टम को मजबूत करता है और सरकारी खाते में रहता है, जो कि अर्थव्यवस्था के लिए सही है। इस कटौती से लोगों के खर्च और मांग पर असर पड़ेगा, जो एक तरह से अर्थव्यवस्था के लिए बुराई है। बढ़ी हुई दर से DA न मिलने से सरकारी कर्मचारियों को अपने अतिरिक्त खर्च पर रोक लगानी पड़ेगी और कटौती से उनके जेब पर सीधा असर पड़ेगा। लोग खर्च कम करेंगे, जिससे डिमांड घटेगी और लोगों के बाजार में खरीद करने की क्षमता और घटेगी। खासकर जो पेंशन लेने वाले सरकारी कर्मचारी है उन पर इसका असर बहुत ज़्यादा ही होगा, क्योंकि उनके लिए महँगाई राहत का मिलना काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। उनके पास आर्थिक मदद के लिए आमदनी का कोई जरिया नहीं होता है। केंद्र के इस फैसले से अब राज्य सरकार भी अपने कर्मचारियों के DA में कटौती करने का फैसला लेगी। यह कटौती कितनी होगी अभी यह स्पष्ट नहीं है, लेकिन कुछ राज्यों ने इसकी घोषणा भी कर दी है।
जाहिर सी बात है कि जब बाजार में डिमांड घटेगी तो अर्थव्यवस्था पर इसका नकारात्मक असर ही होगा, न कि कोई मदद होगी। साथियों, मेरे विचार से केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को DA पर जो रोक लगाई गई है उसे तत्काल निरस्त करना चाहिए, जिससे कर्मचारी वर्ग मार्केट में अधिक पैसा लगाएगा, जिससे अर्थव्यवस्था बूस्ट होगी। साथियों, आप भी अपने विचार वीडियो के कमेंट बॉक्स में रखना न भूलें। अगली बड़ी खबर, मध्य प्रदेश के इस जिले में आपातकाल जैसी स्थिति, सभी कर्मचारियों के अवकाश निरस्त। ये विशेष खबर भोपाल से लगी है। कलेक्टर श्री अनय द्विवेदी ने कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए की जाने वाली कार्रवाई के प्रभावी क्रियान्वयन के उद्देश्य से जिले के विभिन्न कार्यालयों में पदस्थ अधिकारी कर्मचारियों को पूर्व से स्वीकृत सभी अवकाश एवं मुख्यालय छोड़ने की अनुमति निरस्त कर दी। जारी आदेश के अनुसार सभी अधिकारी कर्मचारियों को निर्देशित किया गया है कि 27 मई को दोपहर पूर्व तक अपने मुख्यालय पर अनिवार्य रूप से उपस्थित हो जाएं। मध्य प्रदेश के पांच सबसे संक्रमित जिलों में शामिल है खंडवा। बता दें कि 230 पॉजिटिव मामलों में साथ ही खंडवा मध्य प्रदेश के पांच सबसे संक्रमित जिलों में शामिल हो गया। जल्दी नियंत्रण नहीं किया जा सका तो खंडवा रेड जोन में होगा। खंडवा का कोरोना वायरस चार्ट बताता है यदि योजनाबद्ध तरीके से प्रयास किया गया तो खंडवा को टाइप फाइव से सीधे कोरोना क्लीन डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट में लाया जा सकता है। मध्य प्रदेश में lockdown के बाद फिर से होगा मंत्रालय से लेकर मैदानी स्तर तक ट्रांसफर। इस और बड़ी खबर भोपाल से, कोरोना के हाट के बीच सत्ता परिवर्तन के कारण धीरे धीरे ही सही पर मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रशासनिक सर्जरी को अंजाम दे दिया है। मंत्रालय से लेकर मैदानी स्तर तक अब कई बदलाव किए जा चुके हैं। यह सिलसिला भी जारी रहेगा। lockdown समाप्त होने के बाद एक बार फिर मंत्रालय और मैदानी स्तर पर पद स्थापना में परिवर्तन होगा। इसमें उन चौबीस विधानसभा सीटों का भी खास ध्यान रखा जाएगा जहां आने वाले समय में उपचुनाव होने ही। इसके मद्देनजर अभी मुख्यमंत्री जनप्रतिनिधियों से प्रतिदिन मुलाकात कर फीडबैक ले रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक मुख्यमंत्री ने अभी तक जो प्रशासनिक फेरबदल किए हैं उनका मुख्य आधार कोरोना नियंत्रण में प्रभावी भूमिका निभाने में असफल रहना या फिर संगठन व जनप्रतिनिधियों का फीडबैक रहा है। राजगढ़ कलेक्टर निधि निवेदिता हो या रीवा नगर कमिश्नर सभाजीत यादव, दोनों को एक झटके मुख्यमंत्री ने हटा दिया। दोनों को लेकर संगठन की नाराजगी थी। वहीं इंदौर, उज्जैन, खंडवा, बुरहानपुर कलेक्टर कोरोना नियंत्रण में प्रभावी भूमिका निभाने में असफल रही। केंद्र के बाद यूपी सरकार ने भी चलाई छह भत्तों पर कैंची। कोरोना के खिलाफ लड़ाई के लिए चाहिए पैसा। केंद्र सरकार के बाद उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने भी सरकारी कर्मचारियों के छह तरह के भत्तों पर रोक लगा दी। वो छह तरह के भत्ते कौन से हैं, आगे वीडियो में दिखाए जाएंगे। उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से जारी की गई निर्देश के मुताबिक पहले चालू वित्त वर्ष 2020-21 यानी पहली अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2020 के दौरान छह तरह के भत्ते नहीं दिए जाएंगे। कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में धन की कमी न आए, इसके लिए राज्य सरकार ने यह फैसला किया है। उत्तर प्रदेश के इस फैसले से राज्य के लगभग 16 लाख कर्मचारियों के वेतन पर असर पड़ेगा। इन छह भत्तों पर रोक लगाई गई है। पहला नगर प्रतिकर भत्ता, दूसरा सचिवालय भत्ता, तीसरा पुलिस विभाग की अपराध शाखा, अपराध अनुसंधान विभाग, भ्रष्टाचार निवारण संगठन, आर्थिक अपराध अनुसंधान विभाग, सतर्कता।
अधिष्ठान अधिसूचना विभाग, सुरक्षा शाखा, विशेष जांच शाखा में तैनात अधिकारियों एवं कर्मचारियों को अनुमेय विशेष वेतन, अवर अभियंता को अनुमेय विशेष भत्ता, लोक निर्माण विभाग में तैनात अधिकारियों एवं कर्मचारियों को रिसर्च भत्ता, अर्दली भत्ता एवं डिजाइन भत्ता, सिंचाई विभाग में तैनात अधिकारियों एवं कर्मचारियों को अनुमन्य भत्ता एवं अर्दली भत्ता। आखिरी व बड़ी खबर सभी संकुल प्राचार्यों के लिए, सभी जन शिक्षा केंद्र प्रभारी, संकुल अकादमिक समन्वयक समस्त जिले मध्य प्रदेश के लिए राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल का लेटेस्ट व बड़ा आदेश। यह आदेश आपके मोबाइल के स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल दिनांक 26/5/2020 का लेटेस्ट आदेश ये आपके सामने प्रति बता रखी है, विषय बता रखा है, ये आपके सामने आदेश दिखाया जा रहा है। अब हम महत्वपूर्ण बिंदुओं को बात कर लेते हैं। इस आदेश में जो राज्य शिक्षा केंद्र का जो आदेश है उसमें महत्वपूर्ण बिंदु है कौन से? विद्यार्थियों को नियमित रूप से डीजी लैब संबंधी जानकारी से प्रचार प्रसार एवं अभिभावकों को प्रोत्साहित करने तो जागरूकता लाना। दूसरा, सुनिश्चित करना कि समूह में अभिभावकों को सही और सही समय में शिक्षण सामग्री भेजी जा रही या नहीं। स्वयं प्रतिदिन दो या तीन विद्यार्थी अभिभावक एवं दो या तीन शिक्षकों से कार्यक्रम संबंधी फीडबैक लेना। प्रत्येक संकुल प्राचार्य, जन शिक्षा केंद्र प्रभारी, संकुल अकादमिक समन्वयक शिक्षकों से प्रतिदिन चर्चा कर शिक्षक द्वारा दी जा रही टिप्पणियां, गृह कार्य के पर्यवेक्षण, फोन व्हाट्सएप के माध्यम से पालक विद्यार्थी से की जा रही चर्चा की समीक्षा करना। संकुल के समस्त शालाओं के प्राचार्य, प्रधानाध्यापक से नियमित संवाद, डीजी लैब, टीवी, रेडियो, संकुल कार्यक्रम के उत्कृष्ट क्रियान्वयन करने वाले शिक्षकों, राज्य जिला ब्लॉक स्तर पर पुरस्कृत किए जाने संबंधी जानकारी तैयार करना। कोविड 19 ड्यूटी कार्य कर रहे शिक्षकों के अतिरिक्त डीजी लैब के क्रियान्वयन में उदासीनता बरतने वाले शिक्षकों की जानकारी संधारित करना।
दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को subscribe कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.